हाय फ्रेंड्स, आप भी एक flipkart का यूज़र है तो आपके लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि अभी flipkart ऐप्स के अंदर आप यूपीआई का सारा काम कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने पास रुपे क्रेडिट कार्ड है तो उस क्रेडिट कार्ड को भी आप यहाँ पे लिंक करके पेमेंट वगैरह हर एक चीज़ कर सकते हैं। तो कैसे यूपीआई को एक्टिव करना है, कौन सा स्टेप फॉलो करना है, हर एक पॉइंट इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे।
सो फ्रेंड्स, हमारा चैनल में आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि ऐसे नए नए अपडेट या बैंकिंग रिलेटेड वीडियो हम लाते रहते हैं।
flipkart के अंदर जो यूपीआई लॉन्च किया गया है इसको एक्टिव करने के बाद आप क्या क्या चीज़ कर सकते हैं, तो सबसे पहले स्कैन एंड पे कर सकते हैं किसी भी क्यूआर कोड के अंदर। उसके बाद send money to friend and family का साथ आप पेमेंट वगैरह कर सकते हैं। उसके बाद इस यूपीआई के थ्रू आप ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकते हैं। तो Flipkart Upi को एक्टिव करने के लिए सबसे पहले flipkart ऐप्स में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद इस तरीके से एक बैनर शो होगा, उसका ऊपर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो पहले हमने बताया कि flipkart ऐप्स के अंदर जो यूपीआई लॉन्च किया गया है उसका अंदर आप क्या क्या चीज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे एग्जिस्टिंग ऑफर्स यहाँ पे कुछ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे जो ऑफर दिया गया है great 25 instant discount. UPI active करने के बाद flipkart से फास्ट ऑर्डर आप यूपीआई के थ्रू पेमेंट करके करते हैं, इंस्टेंट 25 रुपीज़ डिस्काउंट मिल जाएगा। और साथ ही साथ किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन पे करते हैं तो यहाँ पे 10 सुपर कॉइन आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से ऑफर वगैरह यहाँ पे मेंशन किया गया है। आपने मोबाइल पर जो flipkart ऐप्स इंस्टॉल है वहाँ पर ये सारा चीज़ यूपीआई के बारे में देखने को नहीं मिलता है, तो उसको आप प्ले स्टोर से जा करके एक बार अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद दोबारा ओपन करते हैं तो आपको इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यूपीआई को एक्टिव करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्यूआर कोड स्कैन, उसके ऊपर क्लिक करना है। इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। राइट साइड में माई यूपीआई, उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे दो चीज़ आप कर सकते हैं, add a bank account, add a RuPay credit card. तो सबसे पहले हम यहाँ पे ऐड ए बैंक अकाउंट करके दिखाएंगे, उसके बाद add a RuPay credit card वो भी करके दिखाएंगे। तो ऐड ए बैंक अकाउंट के उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से पॉपअप शो हो जाएगा। तो अपना जिस बैंक अकाउंट में अकाउंट है उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पे जियो पेमेंट बैंक को सिलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना जो सिम है उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे कुछ सेकंड प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद अपना जो बैंक अकाउंट है यहाँ पे ऑटोमेटिकली फेस कर लिया जाएगा। उसके बाद अपना जो बैंक अकाउंट है इस तरीके से पॉपअप शो हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो बैंक अकाउंट है वो सेविंग्स अकाउंट है, यहाँ पे नाम भी मेंशन किया गया है। उसके बाद यहाँ पे डन कर देना है। डन करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक एसएमएस भी देखने को मिलेगा।
उसके बाद यहाँ पे आपका एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट है वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं और ऐड ए रुपे क्रेडिट कार्ड भी कर सकते हैं। तो हम फिर से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पे इस तरीके से फिर से दोबारा इंटरफेस आ जाएगा और साथ ही साथ आपका जो मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर के साथ एक यूपीआई आईडी भी जनरेट हो जाएगा और यहाँ पे अपना जो क्यूआर कोड है वो भी यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। उसके बाद नीचे की तरफ ऐड ए रुपे क्रेडिट कार्ड उसके ऊपर क्लिक करना है। आपका जिस बैंक अकाउंट का क्रेडिट कार्ड है उस बैंक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे ऐड ए क्रेडिट कार्ड यहाँ पे कुछ सेकंड प्रोसेस होगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा पास एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है वो यहाँ पे रुपे क्रेडिट कार्ड लिंक हो चुका है। यहाँ पे इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप flipkart के थ्रू रुपे क्रेडिट कार्ड को यूज़ नहीं करते हैं तो आप इस तरीके से यहाँ पे रिमूव भी कर सकते हैं। तो अभी फाइनली मेरा जो यूपीआई है वो सारा चीज़ यहाँ पे एक्टिव हो। तो अभी आपको दिखाएंगे Flipkart Upi के थ्रू कैसे फास्ट पेमेंट करते हैं। तो पे फोन नंबर उसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे अपना जो मोबाइल नंबर है जिस नंबर को आप पेमेंट करना चाहते हैं उस नंबर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इस तरीके से पॉपअप शो हो जाएगा। तो यहाँ पे अमाउंट जो है जिस अमाउंट पे करना चाहते हैं उस अमाउंट को यहाँ पे डाल करके यहाँ पे नीचे की तरफ पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अपना जो यूपीआई पिन है उस यूपीआई पिन को यहाँ पे फिलअप कर देना है। फिलअप करने के बाद यहाँ पे कुछ सेकंड प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद इस तरीके से अपना जो पेमेंट है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। तो इसी प्रोसेस को फॉलो करके आप flipkart का जो यूपीआई आईडी है उसको एक्टिव कर सकते हैं। यहाँ पे रुपे क्रेडिट कार्ड को कैसे एक्टिव करना है वो भी आपको दिखा दिए है और अपना जो पेमेंट वगैरह है सारे चीज़ यहाँ से कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो का रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हम हंड्रेड परसेंट आंसर देने का कोशिश करेंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। ऐसे नए नए अपडेट या बैंकिंग रिलेटेड वीडियो आप देखना चाहते हैं तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। Thanks for watching my video.